हेलो फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो है वेसलीन। तो फ्रेंड्स, अगर आप पहले व्यूअर हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए सबसे पहले, जिससे कि जो मैं आगे के वीडियो बनाऊं वो आपके पास जल्दी से पहुंच जाएं। तो फ्रेंड्स, वेसलीन बहुत ही अच्छी मानी जाती है स्किन के लिए और बहुत ही आसानी से घर में बनाई जा सकती है। तो ये है कोकोनट ऑयल और आप सिर्फ बीज वैक्स और ये जो है कैप्सूल विटामिन ई के, ये लेकर वेसलीन बना सकते हैं। ये डबल बॉइलिंग मेथड से बनाते हैं क्योंकि इससे उसके तत्व नष्ट नहीं होते। मैंने एक कप पानी बॉईल करने के लिए पैन में डाल दिया है और मैं इसको बॉईल करती हूँ। वेसलीन को आप स्किन पर भी लगा सकते हैं, अपने हाथ, पैर, मुंह या पैर की एड़ियाँ फट रही हैं उसमें लगा सकते हैं। कभी-कभी ये एक और काम में आती है, इसको अपने उंगलियों पर आप रब करके कभी कहीं पार्टी में जा रहे हैं तो आपके आगे के बाल थोड़े से फूले से हो जाते हैं, हल्के हल्के छोटे छोटे बाल होते हैं, तो उस पर आप लगा लीजिए तो वो सेट हो जाएंगे। अब मैं पैन में एक कटोरी रख देती हूँ क्योंकि मुझे इसमें वैक्स मेल्ट करनी है। तो पानी बॉईल हो रहा है तो इसमें मैं इस कटोरी को रख कर इसमें वैक्स डालूँगी। तो मुझे मोम बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ही चाहिए। आप मोमबत्ती से भी बना सकते हैं। तो मैं एक चौथाई वन फोर्थ चम्मच वैक्स ले लेती हूँ। मैं थोड़ा सा ही बना रही हूँ। ये बीज वैक्स है, मार्केट में ये आसानी से मिल जाएगा आपको। तो आप इसमें थोड़ा सा वैक्स डाल दीजिए और जितना आप वैक्स डालें उससे लगभग पाँच गुना आप कोकोनट ऑयल ऐड करिए। तो मैं इसमें लगभग दो चम्मच कोकोनट ऑयल डाल देती हूँ और इसको भी पिघलाना है। तो अब मैं इसमें इसको डालकर थोड़ा सा मिक्स करूँगी और ये पिघलने शुरू हो जाएगा। अब ये देखिए, ये पिघल रहा है थोड़ा थोड़ा। इसको अच्छी तरह से पिघला लेते हैं। फ्रेंड्स, वैसलीन काफ़ी अच्छी होती है स्किन के लिए, तो आप इसको घर पर बनाकर देखिए। और सर्दियों में तो इसकी बहुत ही ज़रूरत पड़ती है।
तो सर्दियों में आप इसको बनाकर आराम से, आसानी से घर पर रख सकते हैं। तो ये मैं अपना वैक्स और कोकोनट ऑयल मिक्स कर कर ले रही हूँ पिघलाकर। तो ये लगभग पिघल गया है। देखिए, अब मुझे विटामिन ई के कैप्सूल में बाद में डालूँगी। ये कंटेनर ले लेती हूँ और इसमें मैं इसको मिक्सचर को डालूँगी। तो पहले मैं बॉइलिंग, जो पानी बॉईल हो रहा है उसको हटा देती हूँ और जो मैंने मिक्सचर बनाया है उसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म हो रहा है। और डबल बॉइलिंग मेथड काफ़ी अच्छा होता है, जिससे किसी भी चीज़ के जो आवश्यक तत्व होते हैं उसमें जो वो नष्ट नहीं होते हैं, उसकी ओरिजिनलिटी बनी रहती है। तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा ठंडे पानी में ठंडा कर ले रही हूँ। अब मैं कंटेनर में डालूँगी। तो देखिए मैं इसको आराम से धीरे धीरे इसमें भर लेती हूँ। अब मैं इसको ठंडा करूँगी। तो ठंडा करने के लिए आप ऐसे ही ठंडा कर लें और इसमें मुझे विटामिन ई का कैप्सूल डालना है। तो मैं इसमें दो कैप्सूल डालकर इसको बनाऊँगी। तो मैंने इसमें दो कैप्सूल डाल दिए हैं। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से, ये आपस में मिल जाए। तो ये मैंने इसको मिला दिया है। अब मैं इसको ठंडा करने के लिए या तो आप नेचुरल ऐसे ही रखे रहने दीजिए, थोड़ी देर में ठंडा हो जाएगा, वरना आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो मैं ऐसे ही इसको ठंडा कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब ये ठंडी हो गई है। देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। अब इसको हम लगा सकते हैं। अब ये लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो देखिए और इसको यूज़ कीजिए। अगर आपको मेरा ये वैसलीन का वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट और सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा चैनल। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा और ये वैसलीन आप आसानी से घर पर बनाइए। Thank you.